हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी को आपके अपने ही यूट्यूब चैनल में। Munger University में जो भी स्टूडेंट पार्ट थर्ड में एडमिशन ले रहे थे, जिनका भी एडमिशन किसी कारणवश नहीं हो पाया है और नहीं ले पाए हैं, और जो भी स्टूडेंट पार्ट टू में प्रमोटेड हैं, जो भी स्टूडेंट कोई भी सब्जेक्ट में फेल हो चुके हैं या प्रमोट हो चुके हैं, तो वो लोग अभी तक एडमिशन नहीं ले पाए हैं पार्ट थर्ड में, तो आप लोगों का जो भी डेट है वो आप लोगों को एडमिशन लेने का रीओपन कर दिया गया है। तो दोबारा से आप लोग पार्ट थर्ड में एडमिशन ले सकते हो, जो जो लोग यहाँ पे एडमिशन नहीं ले पाए हो। तो कब से कब तक आप लोगों का डेट दिया गया है, किस डेट में आप लोग एडमिशन लेंगे और क्या क्या इनके लेकर नोटिस आई हुई है Munger University के द्वारा, आज मैं आप लोगों को सारा यहाँ पे चीज़ एक्सप्लेन करने वाले हैं, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। और चैनल पर नए आए हुए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लीजिएगा, ताकि आगे भी Munger University से रिलेटेड हर एक जानकारी सबसे पहले मिल सके। तो चलिए देख लेते हैं कि Munger University के द्वारा पार्ट थर्ड में एडमिशन को लेकर क्या कुछ नया जानकारी यहाँ पे नोटिस दी गई है। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि ये नोटिस चौबीस दो दो हज़ार बाईस को जारी किया गया है Munger University के द्वारा। तो इसमें जो बताया गया है कि स्नातक सत्र जो भी स्टूडेंट 18 से 21 के छात्र छात्राओं को सूचित किया जाता है कि जिनका ऑनलाइन नामांकन स्नातक पार्ट थर्ड में अभी तक नहीं हो पाया है, यानी कि किसी कारणवश आप लोगों ने पार्ट थर्ड में एडमिशन नहीं ले पाए हैं, तो वैसे छात्र छात्राएँ महाविद्यालय द्वारा दस्तावेजों का भौतिक सत्यापन कराते हुए अपना नामांकन ऑफ ऑनलाइन प्रक्रिया के माध्यम से आप लोग ले सकेंगे। तो जो भी स्टूडेंट एडमिशन नहीं ले पाए हैं और आप लोगों का जो भी एडमिशन होगा वो आप लोग अपने कॉलेज में जाकर अपना जो भी डॉक्यूमेंट्स है जो जो इसमें लग रहे हैं वो आप लोग को कॉलेज में जमा करना होगा। वहाँ से आप लोग को एडमिशन मिल जाएगा। वहाँ से आप लोग को जैसे ही डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करा लेंगे, जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो वहाँ पे आप लोग को जमा कर देना है। जमा करने के बाद आप लोग को ऑनलाइन के माध्यम से पेमेंट कटा के आप लोग को एडमिशन ले लेना है। तो इनमें जो तिथि गया है, आप लोग का जो भी समय दिया गया है वो आप लोग को पच्चीस दो दो हज़ार बाईस से छब्बीस दो दो हज़ार बाईस तक आप लोग को एडमिशन लेने का टाइम दिया गया है, यानी कि आप लोग को मात्र दो दिन दिए गए हैं आप लोग का पार्ट थर्ड में एडमिशन लेने के लिए। तो यदि आप लोग ने एडमिशन नहीं लिया है या आप लोग छूट गए हो तो आप लोग जल्द से जल्द एडमिशन लें और आप लोगों का ये नोटिस जारी किया गया आप लोगों के लिए ही। और जो भी स्टूडेंट अठारह से इक्कीस वाले हैं उनके लिए यहाँ पे कुछ यहाँ पे इम्पोर्टेंट जानकारी भी दी गई है। तो यहाँ पे इम्पोर्टेंट जानकारी जो दी गई है, वैसे छात्र छात्राएं जिनका पार्ट थर्ड में उत्तीर्ण हो, यानी कि जो भी स्टूडेंट पार्ट वन में आप लोग पास हो, और जो भी वैसे छात्र छात्राएं जिनका पार्ट टू में प्रमोटेड या पास हो स्टूडेंट, यहाँ पे आप लोग जैसा कि देख पा रहे होंगे कि जो भी पार्ट टू में प्रोन्नत यानी कि उत्तीर्ण या पार्ट पर, पर प्रमोटेड या पास हो तो वैसा स्टूडेंट इसमें एडमिशन ले सकते हैं। तो यानी आप लोग का एडमिशन नहीं हो पाया है तो आप लोग पार्ट थर्ड में एडमिशन जल्द से जल्द जाइए और कॉलेज में अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाइए। डॉक्यूमेंट वेरीफाई करने के बाद आप लोग ऑनलाइन के माध्यम से पेमेंट कटा के आप लोग अपना एडमिशन ले लीजिए। तो इस तरह से आप लोग को एडमिशन ले लेना है और आप लोग का ये आप लोग को समय दिया गया है मात्र दो दिन का। तो ये आप लोग के लिए नई जानकारी Munger University के द्वारा आई हुई थी जो मैंने आप लोग को बता दिया। सो आई होप कि ये वीडियो आप लोग को समझ में आ गई होगी। अगर समझ में आई तो लाइक कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और हो सके तो दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। यदि किसी भी तरह का प्रॉब्लम है तो आप लोग हमें कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।